गुरु महाराज ने आज के पाठ में वर्णन किया है, हे साधक, तू निष्काम भाव से भक्ति कर, उस परमेश्वर की शरण निष्काम भाव से ले। तू प्रीति कर, भक्ति कर, नाम जप, ये सब उसी को अर्पण कर दे। बदले में यहां तक संभव हो तो कुछ भी ना मांग, मत मांगो फलदाम, उससे प्रीति कर, उसकी भक्ति कर, तज कर फल की कामना, भक्ति करो निष्काम। तुम निष्काम भाव की भक्ति करो, क्योंकि गीता का ग्यारहवां अध्याय है। जो इस प्रकार की भक्ति करने वाला है वह वास्तव में उस प्रवेश परमेश्वर में ही प्रवेश कर जाता है। अनन्य भक्ति ही साधन हो सकती है उस परमेश्वर की प्राप्ति की। भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी महाराज ने स्वयं कहा है, मैं अनन्य भक्ति से ही जाना जा सकता हूं। अब अनन्य भक्ति में साधक अपने कर्तव्य कर्म को समझकर प्रीति से, लगन से, श्रद्धा से उसके नाम का जाप करता है। कोई मनोरथ नहीं रहता कि मेरा ये कार्य सिद्ध हो, उसके लिए वह कर रहा है, क्योंकि ज्ञानी की तरह उसका लक्ष्य होता है परमेश्वर की प्राप्ति। तो वहां तक साधना में जाने का गुरु महाराज ने वर्णन किया कि तू नित्य प्रतिदिन जो जाप करता है, पाठ करता है, ध्यान करता है, उस परमेश्वर को पाने का प्रयत्न कर। तेरे भाव यह होने चाहिए। उस ईश्वर को तो मानव नहीं चाहता, परंतु उसके पदार्थों को चाहता है। बस यहीं पर दुखों का आरंभ होता है, क्योंकि जिसकी भक्त कामना कर रहा है वहां पर सुख नहीं है। विषयों में, पदार्थों में सुख तो उसकी शरण में है, उसके मिलाप में है, अपने लक्ष्य की प्राप्ति में है। तब गुरु महाराज ने कहा, हे साधक, तेरा नाम जाप सर्वप्रथम नित नियम से हो, सायंकाल प्रातःकाल।
दोनों समय अपनी वृत्ति को वश में करने का प्रयत्न कर। जो भी मन में कुभाव आते हैं, जो विचलित करते हैं, उन भावों को बार-बार अपने हृदय से बाहर कर। निश्चय पूर्वक मन चंचल है, इस ओर वह आकर्षित होता है विषयों की तरह, परंतु जो साधक होता है वह अपनी साधना में उच्च शिखर पर पहुँचने के लिए जो कुभाव आए, अपनी वृत्ति उसको वश में करे, कुभावों को बाहर करे, अपने मन को बार-बार नाम में लगाए, सिमरन में लगाए, उसके प्रेम में रमाए रखे और अपने भीतर की जो चंचलता है, जो चपलता है, जो बार-बार अपना आक्रमण करते हैं, उनको बार-बार वैराग्य से और प्रयत्न से अपने मन को बार-बार नाम जाप में लगावे। और ये कार्य वह नियम पूर्वक करे, तब वह घट उसको खाली करना किनसे? विकारों से, विषय वासनाओं से। वह बीज जो औंकर हो रहा है भीतर नाम जो रमा हुआ है, वह प्रकाशित हृदय। हे साधक, तेरे को वह उन्नत लोगों को लेकर चलेगा जिसकी कभी तूने आकांक्षा भी नहीं की, अभिलाषा भी नहीं की, जिसके प्रति कभी विचार भी नहीं आया। उन लोकों में तू भ्रमण करेगा। जैसे गुरु महाराज ने नंदन वन का वर्णन किया हुआ है, वह दृश्य, वह पेड़ पौधे, वह वनस्पति वर्ग ना कभी देखी ना कभी सुनी, वह दिव्य, वह अपने ध्यान में साधक देखता है। वह दिव्य दृश्य तब गुरु महाराज ने कहा, ये सब संभव होगा अपने हृदय से दुष्ट वासनाओं को बाहर निकालने पर, उसको स्वच्छ करने पर। वह ज्योतिर्मय जगदीश, वह प्रकाशित देव आदिदेव तेरे भीतर है, उसको जानने का प्रयत्न कर। ईश्वर की जो सत्ता है वह शुद्ध है। जब तक तेरे हृदय में मलिनता रहेगी, वह शुद्ध सत्ता तो उससे नहीं मिल पाएगा, क्योंकि ये राग द्वेष भी भीतर हो और वह परमात्मा भी भीतर अपने दर्शन दे दे, यह संभव नहीं है। तब गुरु महाराज ने कहा, यह सारा विश्व उसी का है, यह सारा विस्तारा उसी का है। सूर्या के रूप में वही चमक रहा है, चंद्रमा के रूप में वही वनस्पति वर्ग को मिठास दे रहा है, शीतलता दे रहा है। वह सबका आधार है, तेरा भी वही है। अब तू और और तो पदार्थों की मांग कर रहा है, उसकी प्राप्ति के लिए तू प्रयत्न नहीं कर रहा है। सबसे पहले तेरे भीतर जो कुभाव बार बार पैदा होते हैं उनको बाहर कर, अपनी वृत्ति को ठीक कर। बार बार जो चपलता, जो चंचलता, जो बाधक है उस परमेश्वर से मिलन के लिए, उसके लिए तू प्रयत्न नित प्रातःकाल सायंकाल ध्यान में बैठकर, जाप में बैठकर विशेष रूप से तू प्रयत्नशील हो। उस सत देवादिदेव परम प्रकाश रूप उसके मिलन में, उसकी प्राप्ति में निश्चय करके जानिएगा। गुरु महाराज ने कहा, जो संकल्प कर लेते हैं वह बहुत दृढ़ता से, विश्वास के साथ, प्रीति के साथ, अनन्य भक्ति के साथ उस परमेश्वर के उस धाम की प्राप्ति कर लिया करते हैं। गुरु महाराज ने कहा, तू अपने राग द्वेष पहले मन से हटा दे, तो चिंतन कर, कीर्तन कर, उसका प्यारा कथन कर, वह तेरा भीतर निर्मल करने वाला है और इस भव सागर से पार करने में अतीव अचूक ये मंत्र, ये ज्ञान है। इसको कर और उसको प्राप्त कर ले। अपने ज्ञान से, अपने कर्मों से उसकी पूजा कर। नाम जाप को अपने हृदय में बसा लेना उचित है। जैसे हृदय की धड़कन ये बसी हुई है, सांस का आना जाना, इसके बिना प्राणी जीवित नहीं है। इसी प्रकार तेरा जीवन ऐसा हो, सांस सांस से सिमर सुजान, हर सांस में उसकी याद बनी रहे, उसका नाम बसा रहे। दिल की धड़कन में वह नाम तुझे सुनाई दे। गुरु महाराज ने कहा, प्रत्येक साधक यहां तक पहुंचने में पहले अपने आप को देख ले कि मैं किस प्रकार का भक्त हूं। चार प्रकार के भक्त वर्णन किए गीता में और आज के पाठ में भी। वे हैं आर्त भक्त, जज्ञासु भक्त, अर्थाअर्थी भक्त, ज्ञानी भक्त। हे साधक, तू स्वयं विचार कर, तू किस प्रकार की भक्ति करता है। जो आर्त भक्त होते हैं उनकी पहचान क्या है? आर्त भक्त जो है वह जब दुख आ जाए जीवन में, कोई संकट आ जाए, कोई कष्ट निवारण के लिए, तब वह उस परमेश्वर की शरण लेते हैं। निस्संदेह भगवान है, ऐसा विचार उनके मन में हमेशा रहता है। परमेश्वर सब कुछ कर रहा है, यह भी विचार बना रहता है, परंतु फिर भी उसके नाम का जाप नहीं करते। यह भी ज्ञान है कि अगर कोई संकट, कोई क्लेश, कोई बाधा विघ्न आ गई, उसका निवारण वह परमेश्वर कर सकता है और वही करता है। यह सब कुछ ज्ञान होते हुए भी आगे पीछे नित प्रतिदिन नियम पूर्वक वह उसकी शरण नहीं लेते, अर्थात नाम का जाप नहीं करते, उससे प्रीति नहीं करते, उसको पाने की प्रयत्न नहीं करते। परंतु कब करते हैं? जब कोई कष्ट आ जाए, कोई दुख आ जाए, कोई विघ्न हो जाए, कोई बाधा हो जाए। ऐसे भक्त आर्त भक्त नाम से पुकारे जाते हैं। आगे चलकर गुरु महाराज ने कहा, वे सभी अच्छे हैं, परंतु सर्वोत्तम कौन है जो परमेश्वर को प्यारा है? तो पहला तो आर्त भक्त, फिर दूसरा है जिज्ञासु भक्त, जो अपनी आत्मा को पहचानना चाहता है। आत्मा क्या है, परमात्मा क्या है। कहा है आत्मा उस परमात्मा का अंश है, वो मेरे भीतर है, तभी तो मेरा ये शरीर चल रहा है। वह आत्मा है क्या, उसका क्या स्वरूप है, उसके मैं दर्शन करूं, क्योंकि वह भीतर है। एक आत्मा निकल जाए, जब तक आत्मा भीतर है ये शरीर शिव स्वरूप है। एक आत्मा निकल जाए ये शरीर शव कहलाता है। ये आत्मा ही सब कुछ कार्य करवाती है, कर्म इंद्रियों से, हाथ, पांव, आंख, मुख, नाक इत्यादि, ये सब जो इंद्रियां लगी हुई हैं इस देह को, इसका चालक, कार्यकर्ता, करण करावन वह आत्मा है। तब जिज्ञासु भक्त उस आत्मा को जानना चाहता है कि वह क्या है, और उसी प्रकार इस प्रयोजन के लिए वह अपनी भक्ति करता है नियम पूर्वक से, जाप, साधना, ये उसका नियम पूर्वक चलता है, क्योंकि उसका प्रयोजन है कि मैं अपनी आत्मा को जानूं। फिर तीसरा है अर्थार्थी। ये अर्थार्थी जो भक्त होते हैं ये रिद्धियां सिद्धियां मांगते हैं। इनके मन में अपनी बड़ाई हो, लोग मेरी वाह वाह करें, ये भाव रहता है। रिद्धियां सिद्धियां, हाथ खाली है, यूं हाथ ऊपर किया, चाहे विभूति आ गई, चाहे कोई पदार्थ आ गया, और लोगों को दिखाया, ये सिद्धि चाहते हैं।
अथवा इसको विस्तार से जाने अनेक प्रकार की सिद्धियाँ, परंतु उनका ध्येय जो हुआ करता है, मेरी, मेरा मान हो, मेरी बड़ाई हो, लोग मेरी वाह वाह करें, इस मनोर्थ हेतु वह जाप पाठ, वह साधना करते हैं। बड़ी कड़ी साधना करनी होती है, रिद्धियाँ सिद्धियाँ ऐसी प्राप्त हो जाती हैं, जैसा वह चाहता है वह करवा लिया करता है। परंतु उसकी मंशा दूसरों का उद्धार करना नहीं, उसकी मंशा है मेरी मान हो, मेरा बड़ाई हो, लोग मेरी वाह वाह करें। ये अर्थार्थी भक्त है। और फिर चौथा भक्त है ज्ञानी। ज्ञानी भक्त ये कुछ भी नहीं चाहता, केवल उस परमात्मा की प्राप्ति चाहता है। उसकी साधना मन में सारे विकारों को त्याग करके होते हैं। जाने अनजाने में किए पाप कर्मों का मार्जन कर लिया जाता है। नियम पूर्वक से सांस सांस से क्या क्या विचार रख के साधना होती है। सभी एक हैं, कोई बड़ा नहीं, कोई छोटा नहीं। विद्वान का भी आदर है, पिशाच को भी वह बुरी दृष्टि से नहीं देखता। वह जानता है ये कर्म अनुसार ये सृष्टि का नियम के अंतर्गत हो रहा है। ज्ञानी घृणा नहीं करता, वह उसके जड़ में क्या है उसको जाना करता है कि उसका व्यवहार, उससे अगर बुरा व्यवहार भी कोई करता है तो चलायमान नहीं होता, बहुत अपने से, अपने आप से विचलित नहीं हो जाता कि मेरा मान हुआ अथवा अपमान हुआ। वह जानता है कि उसके अंदर जो उसकी वृत्ति है उससे ये कार्य करवा रही है। अब रिद्धियाँ सिद्धियाँ ज्ञानी को अपने आप प्राप्त हो रही हैं।
अब ज्ञानी परमेश्वर से प्रार्थना कर देता है, हे परमेश्वर, इसकी दुर्बुद्धि ये समाप्त हो, इसको सद्बुद्धि प्राप्त हो, ये दूसरों के भलाई के लिए कार्य करे, दूसरों के नाश की वृत्ति इसके अंदर ना रहे, दूसरों को जो नुकसान पहुंचाने की वृत्ति है इसमें ना रहे। अब सिद्धियां रिद्धियां एक आर्त भक्त भी वह तो मांग करता है, उसके लिए प्रयत्नशील रहता है, और ज्ञानी को ये रिद्धियां सिद्धियां अपने आप प्राप्त होती हैं, जिससे वह परहित, परोपकार और दूसरों की सेवा और उस परमेश्वर की भक्ति बड़ी श्रद्धा से, प्रीति से करता है, सबके ऊपर उपकार करता है, सबका मित्र बन के रहता है। गीता में आया है, सभी भक्त उत्तम हैं, क्योंकि वह लगे तो हुए हैं कुछ ना कुछ शुभ कर्म करने में, परंतु ज्ञानी तो मेरा आत्मा ही है। ज्ञानी मेरे में निवास करता है और मैं ज्ञानी के हृदय में निवास करता हूं। हे देव अधिदेव, हम सब आपकी चरण शरण में हैं। आप अपनी कृपा बनाए रखें। हम सब पर आपका वरद हाथ सदैव स्थापित रहे। हे देव, आपको बार बार नमस्कार, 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 नमस्कार। हे परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज, हे परम पूज्य श्री प्रेम जी महाराज, जैसी साधना आपने वर्णन की है, आप कृपा करें हम साधना के उस उच्च शिखर पर पहुंचे, आपकी कृपा को प्राप्त करें, आपकी मेहर को प्राप्त करें। हे गुरुदेव, हे परम पूज्य श्री स्वामी जी महाराज, आप कृपा करें, दया करें, मेहर करें। आपको बार बार नमस्कार, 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 नमस्कार। आज मंगलवार।